मुंबई इंडियंस ने किसको कितने में खरीदा, ये भी हम लिस्ट आपको बता देते हैं। नाथन कुल्टर नाइल पाँच करोड़ रुपये, एडम मिलने तीन करोड़ बीस लाख रुपये, पीयूष चावला दो करोड़ चालीस लाख रुपया, जेम्स निशाम पचास लाख रुपये, युद्धवीर चरक बीस लाख रुपये, मार्गो जेनसन बीस लाख रुपये और सबसे आखिर में अर्जुन तेंदुलकर बीस लाख रुपये। जहां मुंबई इंडियंस ने अर्जुन तेंदुलकर को 20 लाख रुपए के बेस प्राइस में खरीदा, तो वहीं जहीर खान ने अपनी बात रखी। जहीर खान ने ऑक्शन के बाद कहा कि अर्जुन तेंदुलकर बहुत ही मेहनती बच्चा है, वह काफ़ी सीखना चाहता है, यह सबसे एक्साइटिंग बात है। सचिन तेंदुलकर का बेटा होने का एक्स्ट्रा प्रेशर हमेशा उनके ऊपर रहेगा। ऐसा हमेशा रहता है कि बड़े नाम के बेटे के ऊपर एक नाम का प्रेशर भी रहता है, जिसके साथ उसे जीना होगा। टीम के माहौल से उसे मदद मिलेगी। यह पहला मौका नहीं होगा जब अर्जुन मुंबई इंडियंस टीम के साथ रहेंगे। वहीं अर्जुन भी मुंबई इंडियंस टीम का हिस्सा बनकर काफ़ी खुश है। उन्होंने कहा, वह बचपन से ही इस टीम के बड़े फैन रहे हैं और मुंबई इंडियंस के लिए सचिन यानी उनके पिता भी खेल चुके हैं।